तो मित्रों, हमने पिछले सत्र में देखा कि इस सर्वसमिका को कैसे लागू करते हैं। इस सत्र में हम इस सर्वसमिका को प्रयोग करते समय की जाने वाली कुछ आम गलतियों की ओर नजर डालेंगे। चलिए पहली गलती पर नजर डालते हैं। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि यह समीकरण एक सर्वसमिका है या नहीं? पता लगाने का सबसे सरल तरीका है कि x और y के बदले कोई संख्या डाल के देखें। जैसे हम x को 2 के समान और y को 4 के समान लेते हैं। ऐसा करने पर बायां पक्ष 6 गुना ग्यारह हो जाएगा, अर्थात छियासठ, जबकि दायां पक्ष 19 गुना 5 हो जाएगा, अर्थात पंचानवे। हम यह देख सकते हैं कि बाईं ओर का मान दाईं ओर के मान के समान नहीं है। तो यह समीकरण x 2 के समान और y 4 के समान पर सत्य नहीं ठहरता। तो यह समीकरण एक सर्वसमिका नहीं है। हमने पहले देखा है कि वह समीकरण जो चर के किसी भी मान के लिए सत्य होता है उसे सर्वसमिका कहते हैं। चलिए एक और आम गलती पर नजर डालते हैं। 107 का वर्ग क्या होता है? हमारे पिछले सत्र में हमने देखा कि ऐसे अंकों का वर्ग कैसे निकालते हैं। हम पहले 107 को 100 जोड़ 7 लिखेंगे और फिर हम इसका वर्ग ढूंढते हैं। अब हम में से बहुत से लोग इसका विस्तार करते समय गलती कर देते हैं। हम 100 जोड़ 7 के वर्ग को 100 वर्ग और 7 वर्ग के जोड़ के समान लिखते हैं, लेकिन यह गलत है। याद रखिए कि यह सर्वसमिका है। A जोड़ B पूरा वर्गांकित A वर्ग जोड़ 2ab जोड़ B वर्ग के समान होगा। इसलिए 100 जोड़ 7 के पूरे वर्ग को सर्वसमिका का प्रयोग करते हुए इस प्रकार विस्तार करेंगे। अब और सरलीकृत करने पर हमें यह अंतिम परिणाम मिलेगा। तो हमें यह हमेशा दिमाग में रखना चाहिए कि a जोड़ b पूरा वर्गांकित a वर्ग जोड़ b वर्ग के समान नहीं है। चलिए दूसरे उदाहरण की ओर नजर डालते हैं। X वर्ग जोड़ y वर्ग का वर्ग क्या होता है? कौन सा विकल्प सही है? हम में से अधिकतर लोग समझते हैं कि A विकल्प सही है, लेकिन यह गलत उत्तर है। इसको हल करते समय हम ये सोचते हैं कि x और y पहले से ही वर्गांकित है।
तो इस सर्वसमिका के अनुसार हम उत्तर लिखते हैं x वर्ग जोड़ दो एक्स वर्ग y वर्ग जोड़ y वर्ग। लेकिन गौर कीजिए कि इधर a x वर्ग के समान है, ना कि x, और b y वर्ग के समान है, ना कि y के। तो हम देखते हैं कि इधर हमने असल में पहले और दूसरे पद को वर्गांकित नहीं किया है। तो इस व्यंजक का दायां पक्ष असल में x वर्ग पूरा वर्गांकित जोड़ दो एक्स वर्ग y वर्ग जोड़ y वर्ग पूरा वर्गांकित होगा। इसलिए सही उत्तर होगा x की घात चार जोड़ दो एक्स वर्ग y वर्ग जोड़ y की घात चार होगा। इस सत्र में हमने कुछ आम गलतियों को देखा जो इस सर्वसमिका को हल करते समय हो सकती हैं।